लाल परी।
आसमान की लाल परी ऊपर से नीचे उतरी, नए नए उपहार सजाकर, सपनों का संसार बसाकर, खेल खिलौने और मिठाई सब बच्चों को देने आई।
नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में स्वस्थ एवं सकुशल होंगे। मैं पायल रावल आपकी हिंदी टीचर एक बार फिर से ऑनलाइन क्लासेस में मैं आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज के सेशन की शुरुआत हमने एक कविता के माध्यम से की है ना बच्चों? और वह कविता में एक जो परी थी वह लड़के को भेंट देती है, यानी कि गिफ्ट देती है। तो बच्चों, वैसे ही आज हमारा Session 1 यानी कि चैप्टर 11 परियों का खेल, वह कहानी को हम अच्छे से समझेंगे। पर उसके पहले, वह कहानी को समझने से पहले हम उसके बारे में थोड़ा कुछ जान लेते हैं। धरती और आकाश नामक इकाई के अंतर्गत इस पाठ में जल चक्र और बादल कैसे बनते हैं, इस विषय पर बात की गई है। तो आइए बच्चों, यह कहानी को समझने से पहले हम पानी का उपयोग कहाँ-कहाँ करते हैं, जल चक्र क्या है, फिर बादल कैसे बनते हैं और सूरज एक तारा है या ग्रह है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो उसके बाद हम फिर क्या करेंगे, यह कहानी का अच्छे से पठन करेंगे। तो आइए बच्चों, इन सब के बारे में अच्छे से समझ लेते हैं। बच्चों, सबसे पहले हम जानेंगे कि हम पानी का उपयोग कहाँ-कहाँ करते हैं। इसका सही उत्तर है, मनुष्य जल को विभिन्न कार्यों में प्रयोग करता है, जैसे इमारतों, नहरों, घाटी, पुलों, जलधरों, जलकुंडों, नालियों एवं शक्तिघरों आदि के निर्माण में। जल का अन्य उपयोग खाना पकाने, पीने के लिए, आग बुझाने, मनोरंजन करने, सफाई करने, गर्म पदार्थ को ठंडा करने, परिवहन, सिंचाई व मत्स्य पालन आदि कार्यों में किया जाता है। आइए बच्चों, अब हम जानेंगे कि बादल कैसे बनते हैं। वैसे तो हम जानते हैं कि सूर्य की गर्मी से नदियों और तालाबों का पानी भाप बनकर हवा में उड़ जाता है। वाष्पयुक्त गर्म हवा हल्की होने के कारण आकाश में ऊपर उड़ती रहती है अधिक वाष्प वाली हवा जब एक जगह जमा हो जाती है तब उसका रूप धुएं जैसा हो जाता है। जमा वाष्पयुक्त हवा के इसी रूप को हम बादल कहते हैं और इन बादलों में उपस्थित जल वाष्प, धूल, नमक और धुएं के कणों से संघनित होकर बूंदों में बदल जाती है। फिर यही बूंदें बड़ी होकर वर्षा के रूप में धरती पर गिरती है। बच्चों, अब हम जानेंगे कि बादल में बिजली कैसे कड़कती है। इसका सही उत्तर है, दरअसल जब आसमान में बारिश वाले बादल हवा के साथ यहाँ वहाँ घूमते हैं तो इनमें से विपरीत एनर्जी वाले बादल आपस में तेज गति से टकराते हैं और इनके टकराने की आवाज़ हमें सुनाई देती है। साथ ही इनके टकराने पर जो घर्षण होता है उसी से बिजली पैदा होती है और धरती पर आ गिरती है। बच्चों, अब हम जानेंगे कि जल चक्र किसे कहते हैं। तो आइए उसकी परिभाषा समझ लेते हैं। जल निरंतर पृथ्वी की सतह से वायुमंडल में और वायुमंडल से वापस पृथ्वी की सतह में घूमता रहता है। जल की इस चक्रीय गतिविधि को जल चक्र कहा जाता है। आइए बच्चों, जल चक्र को विस्तार से देखते हैं। सूर्य की ऊष्मा महासागरों, तालाबों और नदियों के जल को जल वाष्प में बदल देती है। ये जल वाष्प ऊपर वायुमंडल में चली जाती है। वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के दौरान पौधे हवा में जल वाष्प छोड़ते हैं। वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन द्वारा बनी जल वाष्प ऊंचाई पर जाने पर कम तापमान के कारण संघनित हो जाती है और बादलों का निर्माण करती है। जब बादलों में एकत्रित जल की बूंदें बहुत बड़ी और भारी हो जाती है तो वे वर्षा, बर्फ और ओलों के रूप में पृथ्वी की सतह पर गिरने लगती है। बरसने की इस प्रक्रिया को अवक्षेपण कहा जाता है। वर्षा का कुछ जल जमीन में चला जाता है और भूमिगत जल का हिस्सा बन जाता है। हालांकि वर्षा का अधिकतर जल भूमि की सतह के ऊपर बहता है और तालाबों, नदियों और अंततः महासागरों में चला जाता है। यहाँ से जल चक्र दोबारा आरंभ हो जाता है। अब बच्चों, सूरज एक ग्रह है या तारा, उसके बारे में समझते हैं। सूरज सौरमंडल के केंद्र में स्थित एक तारा है जिसके चारों तरफ पृथ्वी और सौरमंडल के अन्य अवयव घूमते हैं। सूर्य हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा पिंड है और इसका व्यास लगभग तेरह लाख नब्बे हजार किलोमीटर है।
जो पृथ्वी से लगभग 109 गुना अधिक है। तो बच्चों, ये सब कुछ जानने के बाद हम लेसन 11 यानी कि परियों का खेल कहानी का पठन करते हैं।
आइए दोस्तों, पढ़ते हैं यह कहानी जिसका नाम है परियों का खेल। बहुत पहले सूरज पर कुछ परियां रहती थीं। सुबह जब सूरज उदय होता तो वह अपनी किरणों को हर तरफ बिखेर देता। कुछ किरणें पृथ्वी पर भी पड़ती। सूरज की परियां इन किरणों पर नाचती कूदती और एक दूसरे का पीछा करती। वे आपस में लुका छिपी जैसे खेल भी खेलती। परियां सूरज की किरणों पर फिसलती हुई नीचे पृथ्वी पर आती और फिर वापस ऊपर चली जाती। एक दिन सूरज की परियां इन खेलों से ऊब गईं। वे कोई नया खेल खेलना चाहती थीं, लेकिन क्या? आखिर इस बारे में उन्होंने सूरज से ही पूछने का फैसला किया। सूरज ने कहा,
आसमान कितना खाली और सूना लगता है। आप सब आसमान में एक महल क्यों नहीं बनाती?
महल आसमान में? परियां हैरानी से कह उठी, मगर हम महल बनाएं किस चीज का?
नीचे पृथ्वी पर जाओ और वहाँ कोई चीज तलाश करो।
सूरज ने कहा। सूरज की परियां किरणों पर फिसलकर नीचे पृथ्वी पर आ गईं। यह खेल बड़ा ही मजेदार है, एक परी ने कहा। आसमान में महल बनाने में मुझे भी बड़ा मजा आएगा, दूसरी परी ने कहा। लेकिन हम महल बनाएंगे किस चीज का? तीसरी परी ने पूछा। महल बनाने के लिए पृथ्वी पर है क्या? कुछ भी तो नहीं, सिर्फ पथरीली चट्टानें और सूखी रेत बस, और नमकीन पानी वाला सागर। आओ देखें तो सही, एक अन्य परी ने कहा। क्या पता हम रेत का महल बनाने में सफल हो जाएं और शायद पानी का भी। परियां थोड़ी-थोड़ी रेत अपने हाथों में उठाकर हवा में उड़ चलीं। आओ पहले फर्श बनाएं, एक परी ने कहा। तुम सारी रेत को यहाँ डाल दो। पर रेत तो आसमान में टिकी नहीं रह सकती थी। सर सर सारी रेत वापस धरती पर गिर गई। आसमान में जरा सी भी रेत नहीं बची।
ओह! परियाँ चिल्लाने लगी।
रेत बहुत भारी है, यह आसमान में नहीं टिकी रह सकती। अब हम क्या करें?
क्या करें? पानी लाने की कोशिश करें। उनमें से एक बोली। इसके साथ ही वह सागर के पानी को अपनी हथेलियों में ले उड़ी। टप टप सर, लेकिन पानी भी पृथ्वी पर गिर गया। अब बताओ क्या करें? एक परी ने पूछा। चलो फिर किसी हल्की और रुई जैसी चीज की तलाश करें। एक परी ने सलाह दी। वे सब आसपास तलाश करने लगी। चट्टानें बहुत पथरीली थीं, धूल बड़ी हल्की थी। तब उन्होंने चीजों को मिलाने की कोशिश की। कई बार की कोशिश के बाद और बार-बार परखने पर उन्होंने एक हल्का और रोएदार मिश्रण तैयार किया। इसमें थोड़ी सी हवा, थोड़ा सा पानी और थोड़ी सी धूल मिलाई गई। वह बड़ा ही हल्का था। नीचे गिरने की बजाय वह हवा में तैरने लगा। हमने बना लिया, हमने बना लिया। परियाँ खुशी से चिल्ला उठी। इस प्यारी प्यारी रोएदार चीज के साथ हम अपना महल बनाएँगी। हम इस चीज का नाम क्या रखें? उन्होंने सूरज से पूछा।
तुम इसे बादल कह सकती हो।
सूरज ने जवाब दिया। सूरज की परियाँ काम में जुट गईं। वे सारा दिन बादल बनाती रहीं। बादल और बादल। अब आकाश खाली और सूना नहीं था। परियों ने बादलों के महल बनाए, बादलों के पहाड़ बनाए, बादलों के जंगल बनाए, बादलों के बाग बगीचे बनाए। आखिर उन्होंने बादलों का एक पूरा शहर ही बना दिया।
बच्चों, अब हम यह कहानी में आ रहे नए शब्द और शब्दार्थ के बारे में जानेंगे। नए शब्द, पहला शब्द है बिखेर देना, उसका मतलब होता है तितर-बितर करना। दूसरा है लुका छिपी, यानी आंख मिचोनी, यानी एक खेल जिसमें सभी खिलाड़ी छुप जाते हैं और एक खिलाड़ी उन्हें ढूंढता है। तीसरा है फैसला करना, यानी निर्णय लेना। चौथा है जुटना, यानी किसी कार्य में जी जान लगाना। पांचवा है पथरीली चट्टानें, यानी शिलापटल या शिलाखंड। बच्चों, अब हम शब्दार्थ के बारे में जानेंगे। पहला है उदय, उसका मतलब होता है उत्पत्ति होना या उद्गम होना। दूसरा है परखना यानी जांच करना। तीसरा है तलाश करना यानी खोजना। चौथा है सलाह यानी राय। किसी को हम जो राय देते हैं ना, उसको सलाह देते हैं, उसको राय कहते हैं। तो बच्चों, मैं उम्मीद रखती हूँ कि आज के Session 1 में हमने जो भी आज सीखा वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप इसका अभ्यास करते रहना। आज का यह अध्याय हम इधर ही समाप्त कर रहे हैं। So bye bye everyone and take care all of you.